देश भर में कोरोना वाइरस के संक्रिमन के बीच कई वीडियो वाइरल हो रहे हैं ऐसा ही एक वीडियो सामने आया है जिसमें एक शक्स सोफे पर बैठे दिखाई दे रहा है और ऐसा दावा किया जा रहा है कि ये शक्स कॉंग्रेस के पूर्व विधायक अमरनात्तिवारी हैं लॉकडाउन से तंग आकर पत्नी ने पूर्व विधायक को सोफे पर बांच दिया है पेस्बुक पेज काशी के निवासी ने 30 मार्च को एक वीडियो अपलोड करते हुए लिखा है कि ये जनाब उतरप्रदेश से कॉंग्रेस के पूर्व विधायक अमरनात्तिवारी हैं लॉकडाउन में पत्नी ने तंग आकर इन्हें सोफे से बांधिया और अब इन्होंने ये वादा किया है कि ये हुक्म नहीं चलाएंगे बलकि घर के कामकाज में हाथ बटाएंगे पोचा भी लगाएंगे जाडू भी लगाएंगे और बरतन भी साफ करेंगे पोचा कर देगे पूरे घर में जितना बरतन मसद है बल देगे भाई नहीं करेंगे वीडियो खाली और वीडियो गप करना क्याटिंग करना कुछ निए पले घर का काम सिर्फ कुछ मिलेगा नहीं करेंगे वीडियो फिडियो कुछ ने भाई ए भगवान कि मोदी जी आप क्या कर दिया है भाई मोदी जी आपको पत भी नहीं है आप क्या समझेगे हम बदे नहीं रहेंगे हम नहीं जाएंगे कहीं माहर आपको माफ कर दीजिए मोदी जी को पत भी नहीं है इसलिए लेकिन नियूस ने जब इस वीडियो की परताल की तो पता चला कि इस शक्स का नाम अमर्नाथ तिवारी है लेकिन ये यूपी के नहीं बिहार के नेता है पूर्णिया के धमदाह से विधायक रहे अमर्नाथ तिवारी ने खुद से ये वीडियो बनाया है परताल के दौरान हमें अमर्नाथ तिवारी का एक और वीडियो पेस्बुक पर मिला जिसमें उन्होंने कहा कि ये सब उन्होंने मनुरंजन के लिए किया था भाईयो आपने हमारा वीडियो वाइरल होते हुए देखा होगा अन्यता उसे सीरियसली बना ले है वो एक इंटेटेंटमेंट के रूप में बनाया गया था एक एस रोज घर में रहना है आप जानते हैं कि मेरे जैसे आदमी के लिए एक एस रोज घर में रहना कितना कटिन होगा यह तो आप ही लोग सोच सकते हैं राहुल जी ने भी ट्वीट करके सरकार को वर्णिंग दिया था कि यह करोना वाइरिस बड़ा ही सीरियस मामला है इसे सीरियसली ले आप सभी घर में अच्छे से रहें स्वस्त रहें और स्टेट होग, स्टेए हेल्दी, स्टेए सेफ न्यूस की परताल में ये बात साफ हुई के जो वीडियो सोशल मेडिया पर वाइरल हो रहा है उसमें दिखने वाला शक्स यूपी के कॉंग्रेस नेता अमरनात्तिवारी नहीं बलकि पूर्णिया के दमदाहा के विधायक रहे अमरनात्तिवारी हैं न्यूस डेस्क